नमस्कार, आपका हमारे चैनल Maa ki Rasoi में हार्दिक स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं लैया की चाट, जिसे हम मुरमुरा भी बोलते हैं। ये सब जगह पर अलग अलग नाम से बुलाया जाता है। तो इसको हम बहुत ही हेल्दी वे में बनाएंगे। अब सर्दियों का मौसम है, बहुत अच्छी सब्जियां मिलती हैं, तो इनको सभी को ही आप ऐड करके इसको ईज़िली बना सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं। Healthy vegetables लैया चाट बनाने के लिए हमने सबसे पहले कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल डाला है। हमने इसको गर्म कर लिया है। अब हम इसमें आधा चम्मच सरसों दाना डालते हैं। पत्तियां हमने करी पत्ता लिया है। टू पिंच हमने हींग पाउडर लिया है। ये हमारा ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें एक कटोरी हमने प्याज लिया है, जो कि हमने बड़े बड़े पीसेस में काट रखा है। अब हम इसको हल्का ब्राउन होने तक भून लेते हैं। देखिए ब्राउन होना शुरू हो गया है। अब हमने इसमें एक कटोरी मटर का दाना लिया है, जो कि लगभग सौ ग्राम है। एक कटोरी हमने बीन्स लिया है। एक कटोरी हमने बारीक कटा गाजर लिया है। एक कटोरी हमने गोभी लिया है कटा हुआ। हाफ कटोरी हमने सोयाबीन लिया है, जो कि हमने दो घंटे पानी में भिगो दिया था। आलू लिया है हमने, दो मीडियम साइज़ के आलू हमने बारीक कट कर लिया है। तीन हमने बारीक कटी मिर्च लिया है। अब हम इसमें मसाले ऐड करते हैं। मसालों में हमने आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है। आप अपने टेस्ट के अनुसार लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। आधा चम्मच हमने धनिया पाउडर लिया है। आधा चम्मच हमने सौंफ पाउडर लिया है। एक चम्मच हमने नमक लिया है, आप नमक स्वादानुसार ऐड करें। आधा चम्मच हमने अमचूर पाउडर लिया है। आपको अगर खट्टा कम पसंद है तो आप इसको कम कर सकते हैं। अब हम इनको हाफ बॉईल कर लेते हैं। मिक्स कर लिया है अच्छे प्रकार से।
अब हम इनको ढक देते हैं। लगभग दस से पंद्रह मिनट में हमारी वेजिटेबल्स हाफ बॉईल हो जाएंगी, तो हम इनको हाफ बॉईल होने तक पका लेते हैं। ये हमारी सब्जी तैयार हो गई है। हमारी सब्जी ये हाफ बॉईल हो चुकी है और लगभग आधी ये हमारी सब्जी गल भी गई है। अब हम गैस ऑफ कर देते हैं और हम चाट तैयार करते हैं। ये हमारी सब्जी तैयार हो गई है फर्स्ट स्टेप में। सेकंड स्टेप में लैया लिया है। ये हमने एक बाउल लैया लिया है, लगभग ये हमारा डेढ़ सौ ग्राम लैया है। अब हम इसको एक बड़े बर्तन में झरनी रख लेते हैं और इसमें ऐड कर लेते हैं। इसको अब हम पानी से भिगो लेते हैं। ये हमारा साफ भी हो जाएगा और सॉफ्ट भी हो जाएगा और गलेगा नहीं ज़्यादा। ये हम अपना सारा लैया कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमने लैया अच्छे से पानी में धुल लिया है। ये हमारी सॉफ्ट हो गई है लैया। अब हम इसका पानी की एक एक बूंद अलग कर देते हैं और इसको अलग बाउल में पलट लेते हैं। अब हमने एक बाउल लिया है और उसमें हम अपनी लैया पलट लेते हैं। ये हमने बाउल में लैया कर लिया है। अब हम इसमें अपनी सब्जी अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा जितनी आपको पसंद है उतनी हम ऐड कर लेते हैं। हमने इसमें टमाटर काटा है बारीक बारीक, वो ऐड किया है। धनिया चटनी ऐड किया है। हमने मीठा सॉस ऐड किया है, आप टमाटो चटनी भी ऐड कर सकते हैं। ये हमने पापड़ी ली है, ये हमने बाजारी पापड़ी ली है, आप कोई भी घर पे बनी हुई या बाजारी कोई भी ऐड कर सकते हैं। चाट मसाला ऐड किया है। से मिक्स कर लेते हैं। इस प्रकार हम दो चम्मचों की हेल्प से इसको अच्छी प्रकार से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमारा अच्छी प्रकार से मिक्स हो गया है। अब हम इसको सर्व करते हैं। सर्व करने के लिए हमने प्लेट में इसको ऐड कर लिया है। ये देखिए, अब हम ऊपर से इसमें थोड़ी सी पापड़ी ऐड कर देते हैं, अनारदाना। आप अपने टेस्ट के अनुसार सर्विंग में कुछ भी ऐड कर सकते हैं और सब्जियां जो भी आपके पास घर पर अवेलेबल है वो ऐड कर सकते हैं। इस समय मेरे पास घर पर धनिया पत्ती अवेलेबल नहीं है, तो चाहें तो ऐड कर सकते हैं।
ये हमने आलू की सेल ली है, ये बाजारी है। थोड़ी सी हमने लैया रोक लिया था, थोड़ा सा हमने ऊपर से गार्निशिंग के लिए ऐड किया है। थोड़ा धनिया पत्ती की चटनी ऐड की है। ये देखिए, ये हमने थोड़ा सा इसमें सॉस से चटनी डाल सकते हैं या सॉस कुछ भी आप ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, ये हमारी यम्मी माउथ वाटरिंग लैया की स्वादिष्ट और healthy recipe तैयार हो गई है। आप कभी भी इसको बना सकते हैं, इस विंटर में ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, रेसिपी को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। ये बिल्कुल फ्री है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।